नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्याम और आप देख रहे हैं WorkerVoice.in। दोस्तों, पिछले 12-13 दिन से हम पटोरी थाने से सहारा इंडिया के नाम पे जो फर्जीवाड़ा चल रहा था उसके लिए FIR दर्ज करने की मांग कर रहे हैं, क्योंकि जब FIR दर्ज होगा तभी किसने फर्जीवाड़ा किया, कैसे किया, कब किया और क्या धोखा दिया, उसके डॉक्यूमेंट्स के आधार पे ये तय हो पाएगा कि आपका पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कौन देगा। इन सारी बातों के लिए हमने पीछे बहुत सारा वीडियो बना करके आपको बताया है और साथ ही सभी से अनुरोध किया है कि अगर आप अभी भी सहारा इंडिया के नाम पे पैसे जमा कर रहे हैं या फिर आपसे जमा कराए जा रहे हैं तो कम से कम जमा करना बंद करें और साथ ही अपने आसपास के लोगों को अवेयर करें, क्योंकि आपको बता दूं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जहां 2008 में सहारा इंडिया को पैसा जमा कराने से रोक लगा दिया था, वहीं 2015 में उसका नॉन बैंकिंग का जो लाइसेंस है उसी को रद्द कर दिया है, यानी कि उसका बैंक समाप्त। उसके बाद जैसा कि ग्राउंड पे मुझे रिपोर्ट मिल रहा है, आप लोगों के साथ धोखाधड़ी करके फर्जी तरीके से या फिर दबाव देके आपका पैसा कन्वर्ट किया जा रहा है अलग-अलग समितियों के नाम से, जो कि एक तरह से फर्जीवाड़ा है। और इसके बारे में जो भी डॉक्यूमेंट है, जो भी जानकारी है, आप पीछे हमारे YouTube channel WorkerVoice.in, Facebook page WorkerVoice.in और blog W W WorkerVoice.in पे जाकर के चेक कर सकते हैं। आपको बता दूं कि ये कंप्लेन हमने न केवल माननीय सुप्रीम कोर्ट के अंदर बल्कि सेबी और जो इस फर्जीवाड़े की एजेंसी जांच कर रही है एसएफआईओ, उसको भी भेजा है और साथ ही चूँकि कंसर्न जो पटोरी थाना है उसके थाना प्रभारी को भी दिया है। और एक कंप्लेन नहीं बल्कि दो दो कंप्लेन है। एक तो अपने नाम से हमने 16 फरवरी 2022 को दिया था, चूँकि मैं लेबर एक्टिविस्ट हूँ, और दूसरा 22 फरवरी 2022 को पटोरी अनुमंडल पे प्रोटेस्ट करते हुए तकरीबन 200 लोगों का साइन दिया है जो कि जमा करता है, और उसके बाद भी FIR दर्ज नहीं किया जा रहा है। अभी तक जो भी हमारा मांग है संवैधानिक तरीके से है और जो कानून ने हमें अधिकार दिया है उसी के तहत। तो हम चाहते हैं कि भारत सरकार से लेकर के माननीय सुप्रीम कोर्ट इस पर संज्ञान ले और अविलंब कार्रवाई करे, क्योंकि जैसे जैसे देरी हो रहा है लोगों में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। और इसके लिए हमने जिला प्रशासन को भी लिखा है कि तुरंत कार्रवाई करें, नहीं तो कल को अगर स्थिति बिगड़ती है तो उसके लिए दोषी वो होंगे। और इसी सिलसिले को बनाते हुए हमने कल ही 2 मार्च 2022 को एक आरटीआई Patory SHO को भेजा है, जिसमें दोनों शिकायत के बारे में पूछा है कि वो इस पे काम भी कर रहे हैं, यानी कि जांच भी कर रहे हैं या नहीं। आपको बता दूं कि RTI Act 2005 जो कि हमें एक अधिकार देता है कि हम किसी भी सरकारी विभाग से उसके रिकॉर्ड की मांग कर सकते हैं, उनसे सवाल पूछ सकते हैं। अब चूंकि हम जनता हैं, देश के मालिक हैं, हमारे टैक्स के पैसे से सरकार चलता है और उसके अंदर जो लेख लोक सेवक होते हैं वो काम करते हैं। तो काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसके लिए RTI Act 10 रुपये का पोस्ट ऑर्डर लगा के लगा सकते हैं। उसमें क्या सवाल पूछा है वो जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। चूँकि जागरूकता के लिए हम ये कर रहे हैं तो आपको एक एक जानकारी देंगे जो कि आपके लिए है और आपकी लड़ाई है, तो आप सभी को इसमें शामिल होना होगा बिल्कुल कानूनी रूप से।
और कल को सड़क पर भी उतरना पड़ेगा तो हम सड़क पर उतरेंगे और बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीका से, क्योंकि यही एक तरीका है जिसके बल पे आप अपने पैसे वापस पा सकते हैं। अभी तक प्रशासन और सरकार की जिस तरह की रवैया है उससे पैसे वापस आने की उम्मीद तो बहुत कम है, लेकिन एक आशा है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अगर जांच का आदेश दे दिया जाता है तो शायद आप सभी का पैसा मिल जाए। तो इसीलिए सबसे पहले ये देख लेते हैं कि आरटीआई में हमने क्या सवाल पूछा है। दोस्तों, जैसे ही हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको हमारे blog W W WorkerVoice.in का लिंक मिल जाएगा, जिसके बाद आप इस पोस्ट पे आ जाएंगे, जिसमें ऐसे तो आरटीआई हमने इंग्लिश में लगाया है, लेकिन इसका हिंदी अनुवाद करके पूरी जानकारी इसमें दी है। आप आकर के इसको पढ़ सकते हैं और जहाँ जहाँ ब्लू लाइन मिल रहा है उसको क्लिक करेंगे तो संबंधित पोस्ट पे आप चले जाएंगे। इसमें अपने कंप्लेन से संबंधित चार क्वेश्चन पूछा है, जो कि 16 फरवरी 2022 और 21 फरवरी 2022 पटोरी अनुमंडल क्षेत्र में अवैध रूप से सहारा इंडिया की शाखा का संचालन करके निवेशकों से धोखाधड़ी व धन उगाही के संबंध में कानूनी कार्रवाई के लिए जो शिकायत दिया था उसी के बारे में। पहला जो सवाल है, मेरी उपरोक्त शिकायत सार्वजनिक याचिका यानी कि पब्लिक पिटीशन की दैनिक प्रगति रिपोर्ट और कार्रवाई रिपोर्ट प्रदान करे, यानी कि शिकायत किस अधिकारी तक कब पहुंची, कब तक रही और उन्होंने क्या कार्रवाई किया, इसके बारे में पूछा है। दूसरा हमने पूछा है, नियमानुसार हमारी शिकायत प्राप्त होने पर यथाशीघ्र प्राथमिकी दर्ज कर यानी कि FIR दर्ज कर कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए। हालांकि अब 13 से 14 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, कृपया उन अधिकारियों के नाम और पद बताएं जिनसे हमारे उपरोक्त आवेदन पर कार्रवाई की उम्मीद है और जिन्होंने नहीं किया, यानी कि जिन्होंने कार्य में लापरवाही किया है उनका नाम बताएं। अगर वो एसएचओ खुद हैं तो अपना नाम और पद बताएं। और तीसरा जो सवाल है, इन अधिकारियों के खिलाफ यानी कि कार्य में जिन्होंने लापरवाही किया है उनको अपना काम नहीं करने और जनता का शोषण करने के लिए क्या कार्रवाई की जाएगी और वह कार्रवाई कब तक की जाएगी। इसमें चौथा और अंतिम सवाल है, अब हमारी उपरोक्त शिकायत पर FIR दर्ज कर जनहित में कब कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ऐसे में हर हाल में Patory Thana Prabhari को जवाब देना होगा, वो अपनी जिम्मेवारी से नहीं बच सकते। वो एक लोक सेवक हैं और जनता की सेवा के लिए वर्दी पहने हैं। उनको इस तरह के फर्जीवाड़े में आईपीसी 420 के तहत और बीपीआईडी एक्ट 2002, 2013, 2017 ये सब अमेंडमेंट किया गया है के तहत पूरा कानूनी अधिकार दिया गया है कि वो बिना मजिस्ट्रेट के परमिशन के जांच कर बिना वारंट के गिरफ्तारी कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करूंगा ये जानकारी आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगी। और आपको बता दूं कि अगर आप देश के किसी अन्य कोने में भी सहारा इंडिया का कोई ब्रांच देख रहे हैं जहां पे सहारा इंडिया का फ़ोटो लगा हुआ है, उनका बोर्ड लगा हुआ है, तो आप हमें नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और साथ ही हमारा ईमेल आईडी आपको यहाँ पे स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा, जिस पे आप अपना नाम, पता और साथ ही उस बोर्ड का फ़ोटो खींच करके भेजें, ताकि हम अपने कंप्लेन में उसको ऐड करके भेज सके, कोर्ट को ये पता चले, सरकार को ये पता चले कि कहाँ कहाँ इस तरह का फर्जीवाड़ा हो रहा है। दोस्तों, अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर दीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें ताकि अधिक से अधिक साथियों तक ये जानकारी पहुँच पाए। इसके साथ ही विदा लेता हूँ, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।